नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। दोस्तों, यह वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों के विवाह में काफ़ी अड़चने आ रही है, जिनकी उम्र हो गई है लेकिन विवाह नहीं हो पा रहा है। तो होलिका दहन के दिन इस प्रयोग को जरूर करें। होली वाले दिन आपको एक सूखा गोला लेना है, उसके अंदर आपको उसका मुंह काटकर उसमें छेद करना है। उसमें आपको क्या-क्या सामग्री भरनी है वो आप लिख लीजिए। आपको उसमें जो जौ भरनी है, काली तिल भरनी है, गुड़ भरना है, बूढ़ा भरना है, थोड़ी सी दो तीन चुटकी हल्दी भरनी है, एक हरी इलायची, दो लौंग, कपूर का टुकड़ा, थोड़ा सा बतासा भरना है। यह सारी चीज़ें इसमें रख दीजिए। इसको काले धागे से बांध लीजिए। फिर आपके बच्चे जिनका विवाह नहीं हो रहा है उनके ऊपर से आप सात बार एंटी क्लॉकवाइज घुमा दीजिए। फिर आटे का चार मुखी वाला दिया बना दीजिए और उसमें वाटी लगाकर शुद्ध घी डाल दीजिए। इस दीपक को जहां होलिका दहन होती है वहां ले जाना है और उससे वहां पूजा करना है और उसे वहां रख देना है और उस नारियल को उस होलिका दहन में डाल देना है। यह सब आपको अपनी विवाह की मनोकामना करते हुए करनी है। और अगर माता-पिता कर रहा है तो उन्हें अपने बच्चे के विवाह की मनोकामना करते हुए करनी है। आप यह प्रयोग कीजिए, इससे आपके विवाह के रास्ता धीरे-धीरे खुलने लगेगी। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आपको हमारा यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना, जिससे कि आपको हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय श्री कृष्णा।